हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल ट्यूटोरियल क्लासेस पे। आज मैं आपके लिए संख्या पद्धति यानी कि Number System से कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट लाया हूँ जो आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। जैसे कि आप प्राकृत संख्या, तो प्राकृत संख्या किसे कहते हैं? गिनती की संख्या को प्राकृत संख्या कहते हैं। क्या कहते हैं? गिनती की संख्या को प्राकृत संख्या कहते हैं। जैसे कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ, नौ, दस, ऐसे ही बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। यानी गिनती की संख्या को प्राकृत संख्या कहते हैं। अगला है पूर्ण संख्या। तो प्राकृत संख्या में शून्य यानी कि जीरो को शामिल करने के बाद जो संख्या बनती है उसे हम पूर्ण संख्या कहते हैं। जैसे कि प्राकृत संख्या क्या था? एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब प्राकृत संख्या में हम जीरो को शामिल कर लिए हैं, यानी कि जीरो से स्टार्टिंग हुआ, जीरो, एक, दो, तीन, ठीक है, डॉट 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 चलता जाएगा, ठीक है। उसे हम क्या बोलेंगे? पूर्ण संख्या। यानी कि प्राकृत संख्या में शून्य जीरो को शामिल करने के बाद जो संख्या बनती है उसे पूर्ण संख्या कहते हैं, ठीक है। अगला है सम संख्या। तो वे संख्या जो दो से विभक्त हो जाए उसे सम संख्या कहते हैं। जैसे दो, चार, छः, आठ, दस, ये सब टोटल दो से विभक्त होने वाला है, ठीक है। तो उसे हम क्या बोलेंगे? सम संख्या, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं विषम संख्या। तो विषम संख्या किसे कहते हैं? वे संख्या जो दो से विभक्त ना हो उसे विषम संख्या कहते हैं। जैसे कि एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, ठीक है। कोई भी दो से विभक्त नहीं होगा उसे हम क्या बोलेंगे? विषम संख्या, यानी कि ऑड नंबर। क्या बोलेंगे? ऑड नंबर, ठीक है। वे संख्या जो दो से विभक्त ना हो उसे विषम संख्या कहते हैं। सम संख्या किसे कहते हैं? जो दो से विभक्त हो जाए उसे हम सम संख्या कहते हैं। अगला है अभाज्य संख्या। वैसी संख्या जो एक से विभक्त हो और स्वयं से विभक्त हो उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल में दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, ठीक है। यानी अभाज्य संख्या समझिए, वैसी संख्या जो एक से विभक्त हो, यानी कि एक से विभक्त हो और स्वयं से विभक्त हो, यानी खुद से, उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। जैसे कि दो, ये एक से विभक्त है और स्वयं से विभक्त है। तीन, ये भी एक और स्वयं से। पाँच, ये भी एक से और स्वयं से विभक्त है, यानी खुद से विभक्त है। सात, वो भी ऐसे ही है। ग्यारह, तेरह। और जैसे कि एग्जाम्पल में हम लेते हैं फोर, ठीक है। तो फोर किससे विभक्त है? एक से विभक्त है, दो से विभक्त है और चार से, यानी खुद से विभक्त है, ठीक है। तो ये मेरा चार संख्या नहीं होगा, ठीक है ना, ये नहीं होगा। इसलिए दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, ये सब एक और स्वयं से विभक्त होने वाली संख्या है, ठीक है। अगला टॉपिक देखिए, कुछ इंपॉर्टेंट है, जैसे कि है, याद रखें, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। जैसे एक से पच्चीस तक अभाज्य संख्याओं की संख्या कितना है? नौ है। कितना है? नौ, ठीक है। यानी एक से पच्चीस तक अभाज्य संख्याओं की संख्या नौ है। एक से पचास तक अभाज्य संख्याओं की संख्या पंद्रह है। कितना है? पंद्रह, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, याद रखिएगा। एक से पचास तक अभाज्य संख्याओं की संख्या पंद्रह है।
एक से सौ तक अभाज्य संख्याओं की संख्या कितना है? पच्चीस है, ठीक है, कितना है? पच्चीस। एक से सौ तक अभाज्य संख्याओं की संख्या पच्चीस है। अगला है, पचास से सौ के बीच अभाज्य संख्याओं की संख्या दस है, ठीक है, पचास से सौ के बीच अभाज्य संख्याओं की संख्या दस है। अगला है, पच्चीस से पचास के बीच अभाज्य संख्याओं की संख्या सिक्स है, ठीक है, कितना है? सिक्स है। चलिए आज के लिए इतना ही और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।